सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो बैल्कनी मेकओवर के बाद में ये मेरा पहला वीडियो है जो मैं बैल्कनी से शूट कर रही हूँ और इसका रीज़न ये था कि बैल्कनी में इतना सुकून मिलता है, इतने सुंदर सुंदर से फ्लावर्स निकले हुए हैं और कुछ नए फूल भी खिले हैं। मेरी बैल्कनी का भी हाल ही में मैंने मेकओवर किया था, दिवाली से पहले आप सबके साथ में शेयर किया था, आप सबको भी पसंद आया था, उसके लिए thank you so much. और बैल्कनी ऐसी जगह है ना जहाँ पर मैं जितना भी टाइम बिताती हूँ, मेरा मतलब एक होता है ना कि सारा दिन बन जाता है और दिन में कुछ पल ही ऐसे होते हैं जो मैं बैल्कनी में बिता पाती हूँ, क्योंकि घर को सजाना ना मेरे लिए एक पैशन है। घर का कोई भी कोना हो तो उसको सजा सवरा व्यवस्थित ऑर्गेनाइज रखना, ये मेरे लिए किसी पैशन से कम नहीं है। लोगों के लिए अलग-अलग चीज़ पैशन होती है, लेकिन मुझे घर सजाने में जो सुकून मिलता है ना वो दूसरे शायद ही किसी और काम में मिलता होगा। और मुझे गार्डनिंग भी बहुत पसंद है, आप सबके लिए मैं गार्डनिंग के इतने सारे वीडियो लेकर के आती रहती हूँ। फ़िलहाल आज का वीडियो मैं आपके लिए स्पेशली लेकर के आई हूँ उन फ्रेंड्स के लिए जो फ्रेंड्स घर सजाना चाहते हैं। आज मैं आपके साथ में कुछ ऐसे आइडियाज़ शेयर करने जा रही हूँ जो कि घर सजाने में आपको हेल्प मिलेगी और उसमें सारी चीज़ें मिक्स हैं कि मतलब अगर आपको बाज़ार से ख़रीदना है तो सस्ते क्या ऑप्शन हो सकते हैं, अगर आपको घर पर बना सकते हैं तो क्या-क्या चीज़ें आप बना सकते हैं जिसकी हेल्प से आपका छोटा सा घर हो या बड़ा घर हो उसको सजा सकते हैं, कम खर्चे में, ज़ीरो खर्चे में या फिर बजट में। तो क्या-क्या आइडियाज़ हैं वो आपके साथ में शेयर करूं। उससे पहले एक चीज़ और बता दूं, अगर वीडियो कहीं पर भी किसी भी रीज़न पर अच्छा लगता है तो पहले ही बोल रही हूँ, लाइक ज़रूर किया कीजिए, अच्छा लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत मैं करती हूँ बैल्कनी से ही। तो पहले तो आपको अपनी बैल्कनी का एक नज़ारा दिखा देती हूँ। और ये बैल्कनी गार्डन मैंने बहुत ही धीरे-धीरे करके छोटे-छोटे खर्चे में तैयार किया है। तो अगर शुरुआत करूँ मैं आपको, अगर अपने घर में बैल्कनी गार्डन बनाना है छोटा सा ही सही, तो ऐसी कटिंग से शुरुआत कीजिए। सबसे पहले पौधे लगाइए और पौधे भी आपको ख़रीद के लाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले जितने भी डब्बे होते हैं, वेस्ट डब्बे जो होते हैं, जैसे कि मैंने भी काफ़ी सारे डब्बों में बनाए लगाए थे प्लांट्स और आज भी लगाती हूँ। देखिए शुरुआत में जब मैंने बैल्कनी गार्डन की शुरुआत की थी तो इसी तरीके से सजाती थी। जैसे कि वेस्ट मटेरियल जो भी होता है आप देख सकते हैं, ये मैंने घड़े में लगाया हुआ है। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। और कटिंग्स जो होती हैं आपके जैसे नियर बाय जो भी कटिंग्स अवेलेबल होती हैं तो आप उनकी कटिंग्स लगा सकते हैं। फिर धीरे-धीरे जब आप उनको ग्रो करना शुरू कर देते हैं तो आप अपने आप भी ख़रीद करके फिर ला सकते हैं। उसके बाद में बात करूंगी पेंट की। तो पेंट तो देखिए आप अपने बजट के अकॉर्डिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको जैसे अपनी बैल्कनी को कुछ एक्स्ट्रा थोड़ा सा मेकओवर टाइप देना है तो ये वाला जो मैंने मेकओवर किया था, ये वॉल का आप टेक्सचर पेंट देख रहे हैं, ये मैंने आपके साथ में बैल्कनी मेकओवर में शेयर किया था, आप चेक कर सकते हैं। तो आपको आइडिया मिल जाएगा, अगर आप खुद भी करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके अलावा अब बात करेंगे हम बैल्कनी को डेकोरेट करने की। तो डेकोरेशन के ढेर सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिसमें कि आप आर्टिफिशियल ग्रास लगा सकते हैं, अपनी बैल्कनी में लाइट्स लगा सकते हैं, कुछ सुंदर सुंदर से बैल्कनी के डीआईवाई कर सकते हैं, या फिर रेडीमेड चीज़ें परचेज़ करके रख सकते हैं। सुंदर सुंदर प्लांटर्स हैं, प्लांटर स्टैंड हैं, इस तरीके से लगा करके रख सकते हैं। और अगर बैल्कनी में एक्स्ट्रा एलिमेंट्स ऐड करने हैं तो इस तरह के बैल्कनी के डेकोरेटिव पीस भी आप लगा सकते हैं। लेकिन चूँकि बैल्कनी में बारिश वगैरह बहुत होती रहती है, तो अगर आपकी बैल्कनी में भी बारिश आती है तो कॉस्टली आइटम लगाने की जगह इस तरह के ये देखिए छोटे-छोटे से पीसेस अगर आप लगाएंगे तो ये यूज़फुल भी होते हैं और सुंदर भी लगते हैं। अब देखिए ये धूप पड़ने पर चमकते हैं। ये बटरफ्लाईज जो हैं मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ की थी और फ़्लिपकार्ट पे आपको अनबिलीवेबल वैरायटी मिलती है ग्रेट वैल्यू प्रोडक्ट्स के साथ में। और अगर आपको कोई चीज़ पसंद भी नहीं आती तो कोई क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाता है, वो बहुत ही आसानी से रिटर्न भी हो जाता है और आपका पैसा भी रिफ़ंड हो जाता है अगर आप चाहते हैं रिफ़ंड तो। तो ये मैंने ख्याल से वन एटी नाइन या टू हंड्रेड के अराउंड ही ली थी। अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक मैं जितने भी प्रोडक्ट्स अगर आपको मेरे इस वीडियो में देखने को मिलते हैं तो अगर आप चाहते हैं तो सभी का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। तो ये फ़्लिपकार्ट से ली थी, काफ़ी सुंदर लगती हैं, धूप पड़ने पर काफ़ी चमकती हैं। तो इस तरीके से आप देखिए थोड़े-थोड़े से अपने प्लांटर चाहे तो सीमेंटेड लगा सकते हैं, चाहे तो डीआईवाई कर सकते हैं। ये देखिए ढेर सारे प्लांटर जो दिख रहे हैं ना आपको, इनमें से काफ़ी सारे मैंने डीआईवाई किए हुए हैं। तो ये तो रही बैल्कनी डेकोरेशन की। मैं आपको थोड़ा सा मोटा-मोटा आइडिया दे रही हूँ कि इस तरीके से आप अपने बैल्कनी गार्डन को शुरू कर सकते हैं या सजा सकते हैं। अब बात करते हैं बेडरूम की। मौसम ठंडा था इस वजह से बैठा नहीं जा रहा था और एक्चुअली मेरी बैक पेन की प्रॉब्लम भी है, जिसकी वजह से अभी सर्दियों में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो अभी भी मैं हॉट वाटर बैग जो होता है ना उसको गर्म करके अपनी <laughs> कमर में लगाए हूँ और दिखा देती हूँ। ये मैंने किचन में गर्म किया था और इसको मैंने लगाया है। अभी जस्ट मुझे रिसीव हुआ एक घंटे पहले और मैं तब से इसको यूज़ कर रही हूँ नॉन स्टॉप, क्योंकि क्या था ना कि काफ़ी टाइम से मेरे को ये प्रॉब्लम थी। मैंने अभी एक मंगाया था, वो ख़राब हो गया था। ये अभी मैंने मंगाया है और ये मैंने इस बार पहली बार मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया और इतना सस्ता मुझे मिला है। ये एक सौ पच्चीस रुपये का है केवल। तो वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में आप बिलीव करोगे इतनी तो मार्केट में भी नहीं मिलता है। तो और ये सेम वैसे ही है जैसे नॉर्मल हॉट वाटर जेल वाले बैग जो होते हैं ये वो है। तो फ़्लिपकार्ट पर जो है ना वो प्रोडक्ट काफ़ी अनबिलीवेबल प्राइस पर मिल जाते हैं, मतलब काफ़ी रीजनेबल प्राइस पर हैं। तो मतलब मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा था <laughs> इस वजह से। तो देखिए अभी बैल्कनी के बाद में अगर हम डेकोरेशन की बात करें तो बात आती है बेडरूम की। तो बेडरूम यहाँ पर मैं उन सजावट की बात कर रही हूँ जो फ्रेंड बिल्कुल भी खर्च नहीं करना चाहते हैं या फिर थोड़ा बहुत ही खर्च करना चाहते हैं। तो मतलब वो चाहते हैं कि 200, 400, 500 रुपये में हमारा घर का मेकओवर हो जाए, क्योंकि देखिए चेंजेस तो हर किसी को चाहिए होती है, लेकिन बजट हर बार अलाउ नहीं करता है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि बेसिक सी चीज़ें तो सभी के बेडरूम में होती हैं, जैसे कर्टन हो गया, बेड हो गया, बेडशीट बिछाते हैं, टीवी लगा है, बेड साइड टेबल हो गई, इस तरीके से। बात आती है वॉल्स वगैरह को डेकोरेट करने की। तो अगर आपके यहाँ बेड साइड टेबल भी नहीं है तो उसके लिए मैंने डीआईवाई शेयर किए हैं, कई सारी बेड साइड टेबल मैंने आपके साथ में शेयर की हैं। आप मेरी डीआईवाई वाली प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा, उससे आपको ढेर सारे आइडियाज़ मिलेंगे। और इससे पहले मैं भी काफ़ी सालों तक कोई भी बेड साइड टेबल नहीं परचेज़ की थी मैंने, मैं डीआईवाई वाली बेड बेड साइड टेबल से ही काम चला रही थी। अच्छा, डेकोरेशन की बात करते हैं, वॉल डेकोरेशन की बात करते हैं, तो आप उसके लिए सस्ते सस्ते से, जैसे कि मैंने अभी आपको बटरफ्लाइज दिखाई, इस तरह की छोटे छोटे सस्ते सस्ते से डेकोरेटिव पीस बना करके भी लगा सकते हैं। जैसे मैं बहुत ढेर सारे डीआईवाई शेयर करती रहती हूँ, तो वो भी बना सकते हैं आप, या फिर अपने बेडरूम में कुछ सस्ते से आर्टिफैक्ट्स भी लगा सकते हैं। अगर आप शेल्फ़ वगैरह थोड़ा बहुत लकड़ी का काम जानते हैं तो खुद भी कर सकते हैं, कार्डबोर्ड से भी बना सकते हैं। एंडलेस ऑप्शन है, जस्ट ज़रूरत होती है थोड़ी सी क्रिएटिविटी की। डीआईवाई आप चाहें तो उसको भी चेक कर सकते हैं। इस तरह के जो कुशन होते हैं खूबसूरत से, वो आप घर पर ही बना सकते हैं। ये भी मैंने आपके साथ में हाल ही में शेयर किया था। और डीआईवाई से भी आप घर को खूबसूरत लुक दे सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे रूम में भी बहुत ज़्यादा सामान मैंने बाज़ार से परचेज़ नहीं किया हुआ है महंगा महंगा, यहाँ तक कि फ्लावर वेस भी मैंने खुद ही डीआईवाई किए हुए हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों से अगर आप घर को सजाते हैं तो आपका घर सुंदर भी लगता है, बजट भी कम खर्च होता है। धीरे धीरे करके आप इस तरीके से चीज़ें बनाइए, घर को सजाइए, तो वो सुकून जो मिलता है ना, उसकी बात ही अलग होती है। डाइनिंग एरिया की, तो डाइनिंग एरिया में देखिए मैंने तो इस तरीके से डेकोरेट किया हुआ है। यहाँ पर अगर आप चाहें तो आपके पास जैसे सिंपल सी टेबल हो तो आप उसको कवर करके रख सकते हैं, सुंदर सुंदर से कवर से जो टेबल क्लॉथ होते हैं, चेयर्स को भी कवर कर दें तो वो भी बहुत सुंदर लगता है और आप उन सब चीज़ों को घर पर ही बना सकते हैं। अगर डेकोरेशन की बात करूं तो इस तरीके के डीआईवाई भी कर सकते हैं। मेरे घर में आपको ढेरों डीआईवाई देखने के लिए मिल जाएंगे जो मैं शुरू से बनाती रहती हूँ और आपके साथ में शेयर तो करती हूँ डेली बेसिस पर। बाय the way ये वाला डीआईवाई आपको काफ़ी पसंद आया था। ये दोनों ही डीआईवाई हैं, फ्लावर वेस भी और ये चौकी भी।
उसके लिए थैंक यू सो मच, आपको पसंद आया। तो इस तरह की चीज़ों से आप घर सजा सकते हैं। उसके साथ ही साथ सस्ती सस्ती सी चीज़ें जिसमें कि खुशबू बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो घर में खुशबू का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए आप चाहें तो इंसेंस स्टिक्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं करती हूँ, या सेंटेड कैंडल्स का यूज़ करते हैं। और अगर आप चाहें तो इस तरह की चीज़ें भी लगा सकते हैं घर में। ये छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं, सस्ती सस्ती सी चीज़ें हैं, लेकिन घर में एक नया एलिमेंट ही क्रिएट करती हैं और बहुत सुंदर लगती हैं। अब अगर देखिए जैसे ये कैंडल की बात करूं, कुछ डीआईवाई कर सकते हैं। इस तरह के लाइटर देखिए बहुत अच्छे लगते हैं। ये मैंने दो लाइटर मंगाए हैं, अभी फ्लिपकार्ट से ही मंगाए हैं, बहुत ही सस्ते हैं लाइटर हैं, दो सौ ढाई सौ के हैं ये दो लाइटर। इसके अंदर गैस भी है। और एक ये जो है ना, आप काफ़ी सारे फ्रेंड मुझे पूछते हो कि ये कहाँ से लिया है मैंने, तो ये मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किया था। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप चेक कर लेना। और ये लाइटर भी बहुत सही रहते हैं इस तरह की चीज़ें जलाने के लिए। और हाँ, इसके साथ में ना इंसेंस स्टिक्स मिलती हैं इसके साथ में, लेकिन जब वो ख़त्म हो जाती है तो उसका क्या करूँ, मतलब फिर कैसे ख़रीदेंगे आप। तो उसके लिए मैं तो क्या करती हूँ, जैसे ये नॉर्मल सी जो होती है ना धूप, धूप बनाई एक मोटी सी और उसके बैक साइड में इस तरीके से होल कर दिया, शायद आप ना देख पा रहे हों, इसके अंदर के साइड में ना काफ़ी अच्छा होल कर देना है गहरा। उसके बाद में आपने क्या करना है, इसको रख देना है इसके ऊपर और थोड़ी देर के बाद में जो स्मोक होगा वो नीचे की साइड से निकलना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, ये नॉर्मल धूप से ही हमारा ये एक बहुत ही खूबसूरत सा डीआईवाई बन करके तैयार हो गया है और इस तरीके से ये बहुत ही सुंदर लगता है। इसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आप इस तरीके से सजा सकते हैं लिविंग एरिया। उसमें थोड़ा सा आप डीआईवाई ऐड करें, थोड़ी सी लाइट्स ऐड करें, थोड़ी सी आप इसके अंदर कैंडल्स खुशबू ऐड करें। साथ ही साथ अगर मैं कारपेट्स वगैरह की बात करूँ तो ज़रूरी नहीं है कि आपके घर में कारपेट्स होंगे तभी आपका घर अच्छा लगेगा। वो सर्दी से बचाने के लिए तो ठीक है, बट फिर भी ये है कि अगर आपका फ्लोर काफ़ी ख़राब है तो आप उसमें सस्ता एक आते हैं लेमिनेशन टाइप की, वो आप करवा सकते हैं। वो बहुत ज़्यादा महंगा तो नहीं रहता, लेकिन हाँ वो अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप उसको कर सकते हैं। इसके अलावा लाइट्स की बात करूँ तो लाइट्स किसी भी जगह को बहुत ही खूबसूरत सा लुक दे देती हैं। जैसे कि ये स्टार लाइट मैंने अपने इसके ऊपर शेल्फ़ के ऊपर लगा दी और मेरी ये जो लेडर शेल्फ़ है इसका एक जो लुक है काफ़ी इन्हेंस हो करके आ रहा है। ये भी मैंने फ़्लिपकार्ट से ली थी, आप सबके साथ में शेयर भी किया था। इसके अलावा ये वाली राइस लाइट जो होती है ना, ये भी बहुत अच्छी लगती हैं। अगर आपने घर के किसी भी कॉर्नर में इस तरह की राइस लाइट जो है उनको ऑन कर दिया और जला करके रख दिया, बेसिकली मान लीजिए ऐसे, अगर इस तरीके से मैंने इसके अंदर रख दिया और आपने बॉटल में डाल करके रख दिया या किसी भी जगह पर रख दिया तो वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर सी लगती हैं और एक अच्छा सा लुक देती हैं, है ना। और विंटर में तो ये बहुत ही प्यारी लगती हैं और ये है भी बहुत सस्ती, बहुत ही, या फिर ये दो सौ रुपये की थी, कुछ ऐसी रेट था इसका। तो काफ़ी सस्ती सस्ती सी चीज़ें आपको फ़्लिपकार्ट पर मिल जाती हैं, तो आप ट्राई करके देखिएगा। सभी चीज़ों के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, एक बार ही चेक कर लीजिएगा। और इस तरीके से अगर आप घर सजाते हैं तो आपका घर कम खर्चे में सुंदर बन जाता है। और मैं आपको सच बताऊं, मैं काफ़ी टाइम से खुद ही की डीआईवाई से जब भी सजाती हूँ मुझे उतना ज़्यादा सुकून मिलता है ना। अब जैसे कि ये बॉटल बेस आपने देखा होगा, काफ़ी सारे sofa runner, sofa throw, cushion cover, mat, runner, ये सब कुछ मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। और ये मेरा रिसेंट डीआईवाई हैं दोनों, दोनों क्या ये सारे ही आप जो देख रहे हैं। तो इस तरीके से घर सजाइए, घर को चार चांद लगाइए, लोगों की तारीफ़ें भी पाइए।
और हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि आप अगर फ़्लिपकार्ट से कोई भी शॉपिंग करते हैं तो न्यू ईयर के लिए होम रिफ़्रेश बिल्कुल भी नए स्टाइल के सामान आए हुए हैं फर्निशिंग का आप ले सकते हैं। 80 परसेंट तक फर्निशिंग और डेकोर पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑल सब बजट के अंदर ही मिल जाएगा सारा सामान। और फर्निशिंग और डेकोर के जो प्राइजेज़ हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हैं। मतलब आप ये लगा लीजिए 99 से लेकर के आपको थाउजेंड के अंडर भी बहुत सारा सामान बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। तो आप एक बार ज़रूर जा कर के चेक कीजिएगा फ़्लिपकार्ट पर, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ऐड कर दूँगी लिंक। और आपने मेरे डीआईवाई तो देखे ही हैं, साथ ही साथ जो भी प्रोडक्ट्स आपने देखे हैं, यहाँ तक कि जो मेरी वॉल क्लॉक है ये मैंने रिसेंटली परचेज़ की थी अपने दिवाली वाले मेकओवर के लिए, तो ये भी मैंने फ़्लिपकार्ट से ली थी। काफ़ी सुंदर लगती है ये देखने में।
एक बात और दोस्तों, फ़्लिपकार्ट के ऊपर चल रही है बिग बचत धमाल सेल, जो कि है चार से छः दिसंबर के लिए। तो अगर आपने भी कोई इनमें से चीज़ परचेज़ करनी है तो आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पर मिल जाएगी, तो आप ज़रूर एक बार ही चेक कर लीजिएगा। फ़िलहाल आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर कुछ भी अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.